इस्राइल हमास युद्ध की आज से पुरा मिडिलीस्ट धधक रहा है। इस्राइल को दहला दिया है। इसके बार टैंग को एक गाइड़ेट मिसाइल से तबाह कर दिया। इस सटीक हमले से चालक दल के सदस्य भी मारे गए। इसके अलावा अलमनसूरी में लड़ाकों ने गाइड़ेट मिसाइलों और तोपों का इस्तमाल कर जारिट पैरक के पास मौजूद कई टार्गेट पर हमला किया। इसमें लड़ाकों को बड़ी कामियावी हाथ लगी है। साथ ही इस्राइली बलों की ओर से बनाय ठिकानों को दबाह किया गया है। प्रतिरोधी लड़ाकों ने तोक खाने के गोले से कबजे वाले शीबा फार्म में जबदीन साइट को निशाना बनाया जिसे सीधे हमले से अंजाम पहुचाया गया। इसरायली हमलों का जवाब देते हुए इसलामिक प्रतिरोध ने रौकेटों की बोचार कर अल मनारा बस्ती में एक इमारत को निशाना बनाया। ऐसा दावा है कि इसमें इसरायली सैनिक तैनात थे जो कि सीधे हमले में धेर हो गया। वहीं अल मनारा में भी ऐसे ही एक हमले में इसरायली बलों को धूल चटाने का अदावा किया गया। हिजबुल्ला लड़ा के यही नहीं रुके कबजे वाले कफर चौबा पहाड़ियों में रूइस्मत अल आलम साइट पर निगरानी उप्तरणों पर हमला कर उन्हें नश्ट किया। साथ ही इसरायली हमलों के जवाब में हिजबुलुला ने मेटूला बस्ती में IDF की ओर से इस्तमाल होने वाली दो इमारतों पर सीधा हमला कर जमी दोस कर दिया। एक और खतरना कॉपरेशन में से नानियों निश्टूला बस्ती में सैनिको के कैम पर हमला किया। हिजबुल्ला ने भीशड हमले की फुटेज भी जारी की है इसमें अलमर्ज बेस पर तैनात इसराइली नामर बक्तरबंद कार्मिक वाहन को निशाना बनाने वाले ओपरेशन का खुलासा हुआ वीडियो में एक सैने वाहन को अलमास मिसाइल से सीधे हमला करते हुए दिखाया गया है इरान के राश्रपती इप्राइम रहिसी के हलिकॉप्टर क्रैश में मौत के बाद से बॉकलाए हिजबुल्ला ने अपने हमलों को और तेज कर दिया है इसके चलते हिजबुल्ला ने बीट हिलेल में बटालियन 769 के कमांड सेंटर पर फलक रॉकेट से हमला किया जो की सीधा हमला बताये गया वहीं एक तरफा ड्रोन का इस्तमाल कर आइलेट में 51 डिवीजन मुख्याले पर धावा बोला साथ ही सीधे इस्राइली अधिकारियों और सैनिकों पर सटीख हमला भी किया हिजबुल्ला ने दोराया कि यह उप्रेशन गाजा के फिलिस्तीनी लोगा और उनके प्रतिरोत के समर्थन तक जारी रहेंगे जब तक इस्राइल जन के मैदान में घुटने नहीं टेक लेता इस्लामिक रेजिस्टेंस ने ये भी घोशड़ा की कि उसके दो लड़ाके शहीद हो गए